दोस्तों क्या आप लोग भी चाहते हैं ऐसी ओसम रील अप्लोड करने का बट स्ट्रगल कर रहे हैं कि यार ऐसी रील अप्लोड नहीं पारी हाई क्वालिटी रील अप्लोड नहीं पारी क्या करें क्या करें बहुत इंस्टागराम की वीडियो देख ली तो आपके लिए वन स्टॉप सॉलूशन लेकर आया हूं क्योंकि मैंने बहुत ज्यादा स्ट्रगल करा अप्लोड करने में रील और उसके बाद जा के बहुत हाई क्वालिटी रील अप्लोड कर पा रहा हूं देफिनितली आप लोग मेरे एक्सपिरिंस के यूज़ कर सकते है और अपनी रील का जो गेम है वो डेफिनितली अप कर सकते हैं तो इस वीडियों में बात करेंगी दो ऐसी मेजर सेटिंस की जिसका यूज़ करके आप हाई क्वालिटी रील अप्लोड कर सकते हों पहले ही कि इंस्टाग्राम में दूसरी सेटिंग आती है जब भी को वीडियो बनाओ उसके बाद आपको जो एक्सपोर्ट है स्क्रीन में आने का चलते सीधे इंस्टाग्राम पे इंस्टाग्राम पे चल लेगा थाचो के अपने प्रोफाइल की होमपेज पे उपर आपको एक आइकन दिख रहा होगा तीन लाइन वाला उस पर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद आपका जो है वो मेन्यू खुल जाएगा तो उसका देख सकते हैं है आपको दिख करा रहा है आपको याव पर रका यह अप लोट हाइज़ा सकते हैं आपने को जे विडियोज ओन मॉबाइल और वाइफाई-चल अं ऐसका मतलब यह है कि कुछ ताइम तक आपक के जो विडिय ओन 예व гол ऍसकी प्र्सेसिंग चलेगी तो इसे कर देते हैं on और ये पहली setting जो है हमारी हो जोगी है complete अब चलते हैं अपनी laptop screen में और देखते हैं वो कौन सी दूसरी setting है export settings जिसका यूज़ करके आप upload कर सकते हैं कुछ भैतरीन high quality Instagram Reels दोस्तों आज के अपनी laptop screen की तरह आप देख सकते हैं हमने premiere pro खोल रखा है बट उससे पहले देख लेते हैं वो साथ setting जो हम लोगों को Instagram की यूज़ करनी होती है जो कि official है और आप देख सकते हैं वो हमारे Adobe की official website पे भी है कि ideal video specs for Instagram जिसमें की पहली आती है कि जो हमारी video format होना चाहिए वो MP4 में होना चाहिए audio का codec होना चाहिए वो AAC format होना चाहिए जो हम विद्ध होनी चाहिए 1080 pixels होनी चाहिए और जो हमारी हाइट होनी चाहिए 1920 pixels होनी चाहिए basically जो aspect ratio हो 9 by 16 होना चाहिए YouTube में जो aspect ratio होता है वो 16 to 9 होता है बट हमारे Instagram में 9 by 16 होता है और lastly जो हमारा codec होना चाहिए वो H264 codec होना चाहिए पर चलते हैं अपने सीथे Premiere Pro में और हम हम लोग कंट्रोल हैं बटन पर क्लिक करते हैं और एक एक format को चेक करते जाएंगे तो देख सकते हमसे वहले हमारे जो format है वो H264 है बिल्कुल ठीक जो हमारी फाइल बनने वाली है बिल्कुल सही फिर हम देख सकते कि जो हमारे final output है वह 1080 और 1920 resolution है यह बिल्कुल ठीक है और सबढ़ कर सकते हैं और आपको इस वीडियो से मदद मिली होगी उसके बाद भी को आपके डाउट रहाते हैं तो इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं आपको किसे वीडियो पसंद आई हो इंफॉर्मेटिव लगी हो तो डेफिनिटी एक लाइक शेर कर दीजेगा उन दोस्तों के साथ जो इंस्टेगरम रीज बनाते हैं इंफ्लूएंसर बनना चाहरे हैं एंड लास्ली मारी कम्मुनिटी के साथ जुड़ने के लिए आपको बस छोड़ा सा काम करना होगा सब्सक्